ओम शांति। रूहानि खातिरी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज बाबा ने फिर से बेहद के वैराग्य को अंडरलाइन कराया है। बाबा ने कहा है कि साधना का आधार बेहद का वैराग्य और कुछ ऐसी विधियाँ जिन विधियों को हम बुद्धि में बार बार प्रैक्टिस में लाएंगे तो हमारी साधना मजबूत बनती जाएगी। तो बाबा ने कहा, अभी चारों ओर साधना का वायुमंडल बनाओ। समय समीप के प्रमाण अभी सच्ची तपस्या व साधना है ही बेहद का वैराग्य। सेकंड में अपने को विदेही, अशरीरी व आत्म अभिमानी बना लो। एक सेकंड में मन बुद्धि को जहाँ चाहो वहाँ स्थित कर लो। इसको कहा जाता है साधना। पहली चीज़ बाबा ने कही, साधना का आधार बेहद का वैराग्य। वैराग्य का अर्थ किसी से नफरत करना नहीं है, लेकिन बेहद का वैराग्य अर्थात हमारा रुझान अविनाशी चीज़ की तरफ हो और विनाशी चीज़ों से हम अपनी बुद्धि को हटाएं, इसे हम बेहद वैराग्य कह सकते हैं। अविनाशी मैं आत्मा, अविनाशी परमात्मा, और बाकी इन आँखों से जो चीज़ दिख रही है वो है विनाशी। तो हमें साधना करने के लिए अपनी बुद्धि को अविनाशी चीज़ों पर स्थिर करना है। दूसरा बाबा ने कहा हमें कुछ अभ्यास करने हैं विदेही परमधाम की स्थिति का, अशरीरी यहाँ अपने को इस शरीर से अलग समझना, और आत्म अभिमानी कर्म करते हुए अपने को आत्मा समझकर शरीर से कर्म कराना। इन स्थितियों का हम बार बार प्रैक्टिस करें। दूसरा, अपने मन बुद्धि को ऑर्डर प्रमाण चलाने की प्रैक्टिस भी करनी है। जैसे बाबा ने कहा कि जहाँ चाहे जितना समय चाहे उतना समय हम अपने मन बुद्धि को कहीं टिका सके अपनी मर्जी के अनुसार, तो इसको कहा जाता है साधना। अच्छा, ओम शांति।